हेलो दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि ग्राम सभा की सरकारी ज़मीन पर अवैध रूप से कब्जा करने पर किस प्रकार की कार्रवाई की जाती है और कैसे ज़मीन खाली कराई जाती है, कितना जुर्माना भरना पड़ता है। आज हम आपको इस वीडियो में यह बताने वाले हैं कि अगर आपका मकान ग्राम सभा की सरकारी ज़मीन पर बना हुआ है तो आप उस ज़मीन को कैसे अपने नाम करा सकते हैं और भविष्य में होने वाली कार्रवाइयों से बच सकते हैं। तो दोस्तों, ग्राम सभा की ज़मीनें दो प्रकार की होती हैं। एक जो सार्वजनिक उपयोग के लिए आरक्षित यानी सुरक्षित होती हैं, जिनको 132 की लैंड भी कहा जाता है, और दूसरी जो आरक्षित नहीं होती हैं। सुरक्षित भूमि जिनको 132 की लैंड कहा जाता है, इन भूमियों में सभी रास्ते, सड़क, चकमार की भूमि आती हैं, तालाब, पोखड़ा, घड़ा की भूमि आती हैं, पशुचर या चारागाह की भूमि, खाद गढ़ा या भीटा की भूमि, शमशान या कब्रिस्तान की भूमि, स्कूल या खेल मैदान की भूमि, नदी, नाला, नहर की भूमि और ऐसी सभी भूमियाँ जो किसी सार्वजनिक प्रयोजन के लिए आरक्षित हों, सुरक्षित भूमि होती हैं। इनका ना तो पट्टा किया जाता है और ना ही इन भूमियों पर किसी प्रकार के हुए अवैध कब्जे में छूट दी जाती है, चाहे उस भूमि पर मकान ही क्यों ना बना हो। दोस्तों, ग्राम सभा की केवल नवीन परती और बंजर भूमि पर बने मकान की भूमि को आप अपने नाम दर्ज करा सकते हैं, जिसकी कार्यवाही उत्तर प्रदेश राज्य संहिता 2006 की धारा 67 का के तहत की जाती है। उत्तर प्रदेश राज्य संहिता 2006 धारा 67 का। गृह स्थलों का उनके विद्यमान स्वामियों के साथ बंदोबस्त। किसी व्यक्ति ने किसी भूमि पर जो आरक्षित या सुरक्षित भूमि ना हो, कोई गृह निर्माण किया हो और ऐसा गृह 29 नवंबर 2012 को विद्यमान हो, तो ऐसे गृह स्थल की भूमि को गृह स्वामी के नाम निम्न शर्तों के अधीन किया जा सकता है। जमीन गृह स्वामी के नाम करने की कार्यवाही उप जिलाधिकारी न्यायालय में उत्तर प्रदेश राज्य संहिता 2006 के नियम 68 के अनुसार की जाती है। उत्तर प्रदेश राज्य संहिता 2006 नियम 68, गृह स्थलों का उनके विद्यमान स्वामियों के साथ बंदोबस्त। किसी व्यक्ति के द्वारा ग्राम समाज की भूमि पर जो सार्वजनिक उपयोग के लिए आरक्षित ना हो, कोई मकान बना रखा हो और ऐसा मकान 29 नवंबर 2012 से पूर्व का हो, तो ऐसे मकान की भूमि को उस मकान के स्वामी के नाम निम्न प्रक्रिया के अनुसार किया जा सकता है। उप जिलाधिकारी न्यायालय में आवेदन। अगर ग्राम सभा की नवीन परती या बंजर भूमि पर आपका मकान 29 नवंबर 2012 से पूर्व का बना हुआ है, तो आप उत्तर प्रदेश राज्य संहिता 2006 की धारा 67 का के तहत नियम 68 के अनुसार मकान के रूप में कब्जा की हुई जमीन को अपने नाम कराने के लिए उप जिलाधिकारी न्यायालय में आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका मकान 29 नवंबर 2012 से पूर्व का बना हुआ है और वह ज़मीन नवीन परती या बंजर की है तो आप उस ज़मीन को अपने नाम कराने के लिए, उस ज़मीन को आबादी अपने नाम घोषित कराने के लिए उप जिलाधिकारी न्यायालय में आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की जांच। उप जिलाधिकारी न्यायालय द्वारा आपके आवेदन की जांच तहसीलदार, कानूनगो और लेखपाल के द्वारा कराई जाएगी। अगर आपका आवेदन सही है और आपके पास उक्त मकान के अलावा अन्य कोई मकान नहीं है तो गृहस्थल की भूमि आपके नाम निम्न शर्तों के अधीन कर दी जाएगी। पहली शर्त यह है कि आपका मकान उक्त भूमि पर 29 नवंबर 2012 या उससे पूर्व का बना होना चाहिए। नंबर टू, आपके पास उक्त मकान के अलावा अन्य कोई आवासीय मकान ना हो। एंड नंबर थ्री, आपके नाम आबादी घोषित किए जाने वाली भूमि का अधिकतम क्षेत्रफल 200 वर्ग मीटर यानी कि जीरो दशमलव जीरो दो जीरो हेक्टेयर से अधिक नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों, आप उप जिलाधिकारी न्यायालय में आवेदन करेंगे, आपके आवेदन की जांच होगी। अगर आपके पास जो मकान है वो बंजर या नवीन परती भूमि पर बना हुआ है और 29 नवंबर 2012 से पूर्व का बना हुआ है और आपके पास उक्त मकान के अलावा अन्य कोई रहने के लिए मकान नहीं है तो उस मकान की भूमि को आपके नाम कर दिया जाएगा, लेकिन केवल 200 वर्ग मीटर भूमि ही आपके नाम की जा सकती है। ज़मीन नाम कराने के फ़ायदे। दोस्तों, अगर ज़मीन आपके नाम से हो जाती है तो आप भविष्य में होने वाली किसी भी कार्रवाई से बच जाएंगे और आपको निम्न फ़ायदे होंगे। नंबर वन, मकान के स्वामी तथा उसके उत्तराधिकारी किसी भी आधार पर ज़मीन से बेदखल नहीं किए जाएंगे। नंबर टू, मकान का स्वामी ज़मीन के संबंध में किसी भी लगान का देनदार नहीं होगा। नंबर थ्री, उसे सुखाचार के वर्तमान अधिकारों के अधीन रहते हुए आवासीय मकान बनाने के लिए स्थल का यानी ज़मीन का उपयोग करने का पूरा अधिकार होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर ज़मीन आपके नाम से हो जाती है तो आप कभी भी उस ज़मीन से या आपके बच्चे उस ज़मीन से बेदखल नहीं किए जाएंगे, कोई भी कार्रवाई नहीं होगी। नंबर टू, आप पर किसी प्रकार का टैक्स यानी लगान नहीं लगेगा। एंड नंबर थ्री, आप उस ज़मीन पर किसी भी प्रकार से अपना मकान कैसे भी बना सकते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप ग्राम समाज की ज़मीन को अपने नाम से आबादी दर्ज करा सकते हैं और भविष्य में होने वाली कार्रवाइयों से बच सकते हैं। तो ये थी जानकारी ग्राम समाज की ज़मीन को अपने नाम कराने से संबंधित। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी। अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी है, काम की लगी है, तो वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आप किसी की सहायता करना चाहते हैं, किसी के साथ जानकारी साझा करना चाहते हैं, तो वीडियो को शेयर भी कर देना। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको ज़मीन से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी मिलती रहेगी, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।